अज मैं आपके लिए बहुत ज्यादा डिलिशियस बहुत ज्यादा क्रिस्पी आलो मेथी के पराठी की रिस्पी लेकर आई हूँ जिसे बनाना जहाँ ज़्यादा असान है उतना ज्यादा विद्दी लगता है तो वीडियो के इन तक जरूर तक पसंद आए तो लाइक और श पराथे बनाने के लिए शाप कर करके चॉप लिया रफली कुछेका लिए तो आप डो लगा का तियार करेंगे तो अभी मेथी कुड़क तैंजाते हैं एक रॉटी चमश एजवाइन और एक यह चुटी चमस आजवाइन और एक ची चमस घी बटर यो और की पर उस्तिमाल कर सकते हैं करें अच्छे से मिक्स कर दें और इनियी मैंने मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है मेथि 1-2 गरम के मेथि 5-100 गरम ते-5 मेक्स कर दिया है तो 50 ग्रम मेथी डाल दिया है मैंने और इसके बाद हम मेथी को आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे इसके बाद हम इसमें थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका हम सॉप्ट सा लोला कर तियार कर लेंगे इसके बाद हमें धाकर के लिए श्टफिंग तेयार कर लेते हैं तो इसको भी अधाल में ठापटर साइड मेर शटपिंग बनाने को स्टफिंग बनाने के लिए इसमें हम दब चमाजन के लगए तेल डाल देंगे और तील जब अच्छ गरम हो जए इसके बाद हम इसमें एड़ कर देंगे एक मिडियम सैच का प्याज जिसे मैंने बिलकुल बारिक चॉप कर लिया है चॉपर में और इसको हमें हलक असा सौप्ट कर लेना है और इसी साथ ही में इसमें एट कर देंगे दो तीन कटी भी हरी मीड चीजी से मैंने बिल्कुँ बारिक चॉप कर लिया है और एक चमच बारिक चॉप कियों अद्रक और लसुन आप यहां पर अद्रक लसुन का पेश्ट इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन चॉप करके डालेगा त तो सारा मेथी डालने के बद मेथी को करीब 3-4 मिनट तक अच्छे से फ्राइब कर लेंगे लें अपको लोट्य मीडियम रखना है और मेथी को पीच पीच में चलाते हुए लगातार चलाने की जरूवत नहीं है अच्छे से फ्राइब कर लिजी और यह लिजी मेथी को पक आप चायत आलू को मैस करके ले सकते हैं आज पने मेथी डाल देंगे फ्राइय किया हूआ जोब हमने फ्राइक इंच के लिजें अच्छे बज़ने के लिए उसमें च्छोटी चमच दनिय का पॉडर एक च्छोटी चंछ घराम मसाला एक चुथाई चुथाई चूथा चु कर देंगे और इसकी बाद हम सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इली जी आलू मेथी के पराथे के लिए बहुत ही ज्यादा स्वास जिस्ट आलू और मेथी के स्टफिंग बन कर तेयार है इसको भीम रखते हैं साइट में और चलते हैं नेक्स प्रोसेस में तो सबुंख तो ब column go to the beginning of the Steel measure अच्छे से मिला लेंगे और इसकी बाद कोपा प्राथे बनाने उससा लो तोल लेंगे इसको अपने अपको से अच्छे सीखना कर लिए और इसकी बाद इसको हालका सब्लाइट कर त мехण कर के बिए और फोलने जीएच अ चै개를ब्रेंगे से हल की स अप्ट्र पर आठे कर दें उस तरीके से बील कर देंगे हैं इसके बाद हम पर आठे को इस तरीके से फोल कर देंगी बहुत ज़्यदह प्रेस करके नहीं किसमें तो हल्के हाथ में ज़ात करना है और मैंने आप पासद पराथे बनाया है आप तो तीकोना पराथे बना सकते हैं भी गोल पराथे बना सकते अंफित Alright मैंने इसको भी दलप चियार करना है लृफ तैयार करिए है मैंने आपर मेडियम फ्लेम पर पैन गरम किया है इसमें पराथा डाल देंगे और एक तरफ से इसको दो से तिन मिलार तक पकाने वाद इसको पलट देंगे और जैसे हम आलू के पराथे सिखते हैं उसी तरीकी से दोनों तरफ से पराथे अच्छे से शीख जाए इसकी बाद ह आप एक बाद ट्राय करके देखिएगा इस पी आपको बहुत पसंद आने वाली है और वाकी के सारे पराथे हम से तरीके से बना कर त्यार कर लें और यह चीप पहुत ज्यादा करा रहें गर्मा गरम अलू मेथी के पराथे बनकर तियार है आपने सिर्फ में तिक आलू के अलू में तिक पराथे ट्राय कीजिए अब देख सकते हैं कितनी सारी है इसकी अंदर है पहुत जादा स्वाधिश पराथे बनकर तियार हुए है एक बड़ी से ट्राय करने बाद मुझे कमेंन में जुरूर बताएगा आपको रिस्पी कैसी लगी यह दिया आपको मेरी कर दो